शैलेंद्र कुमार जी पूछ रहे हैं कि रनिंग स्टाफ के लिए MEMU का कोई स्टैंडर्ड साइज क्या होता है और MEMU कैसे लिखें। तो मैं इस वीडियो में MEMU को लिखने का पूरा तरीका बता रहा हूं। ये नए लोगों के लिए लाभकारी होगा, पुराने लोग तो जानते हैं। और स्टैंडर्ड की बात करें तो एक MEMU बुक भी इश्यू होती है loco पायलट को, इसमें परफॉर्मा ऑलरेडी छपा हुआ होता है, प्रेषक और यानी कि लिखने वाला कौन है और पाने वाला कौन है, वही कॉलम होते हैं, डेट का कॉलम होता है। बाकी सादे कागज पर भी MEMU लिख सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे MEMU लिखना है, नए लोगों के लिए काफी लाभदायक होगा।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। आप देख रहे हैं knowledge uptodate. यहाँ मैं छोटे-छोटे वीडियो बनाता हूँ, आप लोग कमेंट करते हैं। देखो यहाँ पे कोई कमेंट करता है तो उसको कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करता है, तो वो बात कई लोगों को मालूम भी हो सकती है, इसलिए जिनको मालूम है वो नाराज मत होना। ये तो एक रिवीजन के हिसाब से वीडियो बनते रहते हैं, लोग देखते रहते हैं और चलते फिरते ज्ञान पाते रहते हैं। तो एक हमारे साथी जो पूछ रहे हैं कि भाई MEMU किस प्रकार लिखा जाए, तो MEMU कभी भी लिखना हो तो पहले वो जो सब्जेक्ट लिखना है उस सब्जेक्ट को आपके दिमाग में लाइए। दूसरी बात होती है कि MEMU हमेशा hindi में ही लिखने की कोशिश कीजिए। हाँ, वो बात अलग है कि कहीं कोई hindi नहीं जानता है तो फिर वहां पे आप जो इंग्लिश में लिख सकते हैं, कोई बात नहीं। <clears throat> लेकिन जहां तक अगर hindi कोई जानता है आपके सामने वाला और आप भी hindi जानते हैं तो hindi में ही MEMU लिखिए और hindi में ही लॉग बुक को भी भरना चाहिए। उससे क्या होता है फायदा कि सामने वाला जल्दी समझ जाता है। कई बार क्या होता है कि कुछ लिखना चाहते हैं और इंग्लिश में ठोकम ठोक कर रहे हैं, याद मालूम तो है नहीं लेकिन ठोकम ठोक कर रहे हैं, तो फिर क्या है कि अर्थ का अनर्थ हो जाता है और समझ में भी पूरा नहीं आता है। इसलिए अपनी जो बोलचाल की भाषा जो समझ में आती है, बोलते hindi है लिखते इंग्लिश में <laughs> तो आप hindi में लिख दीजिए, साधारण भाषा में आपको क्या करना है क्या नहीं करना है तो समझ में आ जावे अच्छी तरह। जैसे आपको रिलीवर चाहिए तो आठ घंटे पूरे होने पर MEMU देते हैं, तो <clears throat> जिसको जिसके नाम से लिखना वो लिख दिया, उसके बाद लिखना है मेरी ऑन ड्यूटी इतनी बजे, वहां से इतनी बजे मेरी गाड़ी चली थी और मेरे आठ घंटे पूरे हो जाएं, कृपया उचित स्थान पर मेरा रिलीवर का प्रबंध करें। बस इतना ही तो लिखना है, जो अपन फोन करके बात करके बोलते हैं ना वही तो लिखना है उसमें। तो ये थोड़ा मैं आपको लिख के भी बताता हूं कि किस प्रकार लिखना, आइए लिख के देखते हैं। देखें तो जैसे मैं बात कर रहा था MEMU को लिखने की, तो MEMU लिखने से पहले सबसे पहले यहाँ लिखना चाहिए हमें दिनांक, यानी कि तारीख लिखना चाहिए। दिनांक क्या है, जैसे दिनांक है तेईस दो दो हजार बाईस, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखना चाहिए कि ये MEMU किसकी तरफ से दिया जा रहा है, यहाँ लिखिए from से। MEMU लिखने में आप आधा इंग्लिश या आधा इंग्लिश आधा hindi भी यूज कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ एल पी
ऑफ, यहाँ ट्रेन नंबर लिख देंगे, जैसे B C N M T है train number B C N M T, ठीक है। <clears throat> ये इतना लिख दिया। तो अब ये MEMU किसको लिख रहे हैं, टू ए टी एन एल और टी एल सी। उस समय जो भी ड्यूटी पे रहते हैं, ए टी एन एल रहते हैं या टी एल सी रहते हैं, उनको ही हम अधिकतर चलती गाड़ी का जो MEMU है वो, या कभी जी डी आर का कोई फॉल्ट मिला, वो सब जो है वो इनके नाम से ही अधिकतर लिखा जाता है। फिर कोई कैरीज का है तो वहाँ ऑब्लिक करके सी सी आर भी लिख सकते हैं, कैरीज कंट्रोलर, जैसा भी उचित समझे, जिसको देना है उसका नाम यहाँ हम लिख देंगे। अब यहाँ पे असली बात चालू होती है कि हम, हमें उनको कहना क्या है, क्या MEMU देना है उनको, वो यहाँ पे लिख देंगे। तो ये ट्रेन नंबर लिख दिया loco पायलट की तरफ से, यहाँ गार्ड की तरफ से तो गार्ड लिख देंगे, एल पी या एल पी जो भी लिखना है वो पे यहाँ पे from लिख देंगे, टू लिख दिया। अब हमें ये लिखना है कि हमारी, जैसे आपको रिलीवर मांगना है, सब्जेक्ट कोई भी हो सकता है, तो हमारी ऑन ड्यूटी, ऑन ड्यूटी दिनांक तेईस दो दो हजार बाईस को सुबह आठ बजे की है, आठ बजे की है, हमारे <clears throat> सोलह बजे, सोलह बजे आठ घंटे हो जाएंगे, इसलिए कृपया बारह घंटे पूरे होने पर, पर रिलीवर की व्यवस्था करें, व्यवस्था करें, धन्यवाद। ठीक है, अब यहां हमने ज्यादा कुछ नहीं लिखा, बस जो हमको जरूरत थी वही चीज हमने लिख दी और धन्यवाद कर दिया। यहां पे हस्ताक्षर कर देंगे L P of B C N M T. अगर ये मिक्स में लिखा जा रहा है तो guard of B C N M T और यहाँ दोनों के साइन कर देंगे, हस्ताक्षर कर दिए। अब ये MEMU पूरा हो गया। और यहाँ पे एक बात रह गई है, to through T H R O U J through, जिस स्टेशन के डिप्टी एसएस के द्वारा देते हैं, डिप्टी एसएस माना कि सूरत के द्वारा देना, तो यहाँ लिख देंगे सूरत, ठीक है। और उनसे एक रिसीविंग ले लेंगे, साइन करवा, यहाँ, यहाँ पे वो साइन करके आपको रिसीविंग दे देंगे। तो ये आपका MEMU पूरा हो गया। ये तो मैंने रिलीविंग के लिए लिखा, लेकिन हो सकता है किसी और कारण से भी आपको देना है, तो यहाँ पे आप जो ये जो मैटर लिखते हैं वो क्लियर लिखिए एकदम, क्योंकि अगर आप इसको ज़्यादा लंबा करेंगे तो जो स्टेशन मास्टर ड्यूटी पे होते हैं वो पूरा उसको रिपीट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वहाँ पे समय की कमी होती है।
तो कंट्रोलर को सेम टू सेम रिपीट नहीं, अब यहाँ भी इसको सेम टू सेम रिपीट नहीं करेंगे, वो क्या कहेंगे कि बीसीएन एमटी के loco पायलट ने रिलीवर मांगा है, बस इतना कह देंगे और खत्म कर देंगे बात को। इसलिए आप कभी भी MEMU देते हैं तो शॉर्ट में देने की कष्ट करें और हमारा जो मैटर है वो क्लियर हो जाना चाहिए, इस प्रकार आप MEMU लिखेंगे। तो मुझे आशा है कि आपको इससे थोड़ा हेल्प मिला होगा MEMU लिखने में। अगर मिला है तो कमेंट करके अवश्य बताएं। धन्यवाद।